Welcome to Sarika kitchen recipe. मैं आज लेकर आई हूँ tea time snacks की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी और यम्मी रेसिपी लेकर आई हूँ। इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी है और बहुत ही कम तेल में बनकर तैयार हो जाता है और ये बहुत ही टेस्टी और यम्मी बनता है। तो चलिए इसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए हमें ले लेना है पोहा। तो इस रेसिपी को मैं पोहा से बनाऊंगी। तो मैं ले ली हूँ एक कप पोहा और पोहा को अच्छी तरह से धो लेना है। तो मैं पतला वाला पोहा ली हूँ, इसे अच्छी तरह से धो ले रही हूँ। पानी डालकर पोहा को दो बार धो लेना है। पोहा धो लिए हैं और इसे फूलने के लिए 10 मिनट के लिए छोड़ देना है। तो 10 मिनट बाद पोहा अच्छी तरह से फूल गया है। अब इसे हमें मसल लेना है इस तरह से। इसे मिक्सी में नहीं पीसेंगे, इसे हाथ से ही इस तरह से मसल लेंगे तो अच्छी तरह से डो फॉर्म में हो जाएगा। तो इसे अच्छी तरह से मसल लें। अब इसमें हमें दो उबले हुए आलू डाल देना है। तो आलू को कद्दूकस कर लेंगे। कद्दूकस करने से आलू में गुठली नहीं रहेगा। तो कद्दूकस कर लें। उबले हुए आलू बहुत आसानी से कद्दूकस हो जाएगा। अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आपको मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। दोनों आलू को कद्दूकस कर लिए हैं। अब इसमें डाल देना है एक फ़ाइन चॉप किया हुआ प्याज। प्याज को अच्छी तरह से फ़ाइन चॉप कर लें। एक बाउल फाइन चॉप किया हुआ धनिया, चार पांच हरी मिर्च को फाइन चॉप कर लिए हैं, उसे भी डाल दिए हैं। इसमें मसाले डाल देना है। तो इसमें नमक डाल दिए अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, हल्दी थोड़ा सा और थोड़ा सा खड़ा जीरा और आधा चम्मच जीरा पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, इन सब डालकर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। तो इन सबको अच्छी तरह से मिक्स करें जिससे सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। तो अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेना है। बहुत ही टेस्टी और यम्मी नाश्ता बनता है। एक बार इस तरह से ट्राई ज़रूर करें, आपको भी बहुत पसंद आएगा। ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। हमें अब हाथ में तेल लगा लेना है जिससे हाथ में चिपके नहीं। नींबू आकार का बॉल बना लें। इसे इस तरह से दबा कर गोल कर लें और इसको एक अच्छा सा शेप दे दें। आप जिस भी शेप में बनाना चाहते हैं उस शेप में बना लें। तो मैं इसे गोल करके थोड़ा सा दबा दी हूँ। आप किसी भी शेप में इसे बना सकते हैं। तो मैं इस तरह से इसे बना ले रही हूँ। तो इसी तरह से सारे बना लें। तो मैं एक और आपको बनाकर दिखा दे रही हूँ। इस तरह से दबा दबा कर इसे चिकना कर लें।
और इसे चिकना करके इसे दबा दें, एकदम अच्छी तरह से ये चिकना हो जाएगा। इसी तरह से सारे बनाकर तैयार कर लें। तो मैं सारा बनाकर तैयार कर ली हूँ। अब चलिए इसे सेलो फ्राई करते हैं। इसे डीप फ्राई नहीं करेंगे, इसे सेलो फ्राई करेंगे। अगर आप डीप फ्राई करके खाना चाहते हैं तो आप डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन ये सेलो फ्राई भी बहुत टेस्टी लगता है और हेल्दी भी होता है, इसलिए इसे हो सके तो सेलो फ्राई कर कर ही खाएं। इसे मैं सेलो फ्राई कर ले रही हूँ। तो एक एक करके तेल में फैला कर डाल दें। एक पर एक दूसरे को नहीं चढ़ाएं, अलग-अलग करके इसे फैला दें फ्राई पैन में और इसे कुक होने दें। तो थोड़ा देर इसे छुए नहीं। जब ये एक तरफ से कुक हो जाए तो इसे पलट लेना है। तो एक तरफ से ये कुक हो गया है तो इसे मैं पलट ले रही हूँ। तो सारे नाश्ता इसी तरह से पलट लें। बहुत ही जल्दी बनकर ये नाश्ता तैयार हो जाता है। अगर घर में मेहमान आ जाए तो झटपट इसे बनाकर आप खिला सकते हैं। तो पलटते पलटते हुए इसी तरह से इसे सेलो फ्राई कर लेना है। तो दोनों तरफ से क्रिस्पी होने तक इसे सेलो फ्राई कर लें। ये बहुत जल्दी ही क्रिस्पी हो जाता है। गैस की फ्लेम को मैं तेज़ ही रखी हूँ, गैस की फ्लेम को धीमा नहीं की हूँ। गैस की फ्लेम धीमा कर देंगे तो इसमें तेल घुस जाएगा, इसलिए गैस की फ्लेम को तेज़ ही रखें। बहुत जल्दी झटपट तैयार हो जाता है। और इस नाश्ता को मोटे तले के बर्तन में बनाएं, जिससे ज़्यादा अच्छा बनेगा। अब ये सारे सेलो फ्राई हो गया है तो इसे मैं एक प्लेट में निकाल ले रही हूँ। इसी तरह से सारे नाश्ता बनाकर तैयार कर लें। Tea time snacks बनकर तैयार है। इसे मेहमानों को भी सर्व करें। मेहमान को सर्व करेंगे तो मेहमान भी बहुत पसंद करेंगे और पूछेंगे कैसे बनाएं, क्योंकि घर के सामान से ये नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है, वो भी बहुत ही जल्दी। देखिए कितना ये अंदर से सॉफ्ट और ऊपर से क्रिस्पी एकदम बनता है, बहुत ही टेस्टी बनता है। एक बार मेरे तरह से ट्राई ज़रूर करें। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके बताएं। अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।